सुख आये चाहे दुख आये गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं सुख्खम दुख्खम समम् कृत्वा लाभा लाभौ जया जयाओ दुख सुख लाभानी जय पराजय ये तो जीवन में लगे रहते हैं लेकि तुम अपने आपको शिव के चरड़ों में शरणागत बने रहो एक बार तुम्हारी जो डूर है मन की ये भगवान शंकर के चरड़ों में बन गई तो तुम चाहे कहीं भी भटको कहीं भी घुमो कुछ भी तुम्हारा बाल बांका बिगड़ने वाला नहीं देंगी तो इसी प्रकार से जब तुम अपने मन को भगवान शिव के चरड़ों में इस रसी कोई जो मन रूपी डोर है इसको जब तुम भगवान भोले नात के चरड़ों में बांध दोगे तो फिर तुम कितनी भी दूर से कूद जाओ तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगड़ने वाला है संसार के काम, क्रोध, लोब, मोह, मद, माचर, इर्शा, त्वेस या कोई भी विशाद तुमको नहीं परिशान कर सकते हैं तुम्हें आकरशित नहीं कर सकते हैं इसी लिए कुछ मत करो बन राख़ू जहा कृपान निधाना इस मन की दोर को भगवान आदिदेव, महादेव, आशुतोश के चरण कमलों में बांध लो बस तुम्हारा कल्यार हो जाएगा